Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. अगर आपका भी सपना है इंडियन डिफेंस फोर्सेस ज्वाइन करके देश का सेवा करना और आप NDA एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे best books for NDA exam. अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो किस किस बुक को आप प्रेफर कर सकते हैं जिसके थ्रू आपका तैयारी अच्छा हो जाए और आप आसानी से एग्जाम को क्लियर कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, सबसे पहले हम लोग एग्जाम का पैटर्न समझते हैं कि जो ये NDA एग्जाम होता है इसका पैटर्न क्या है। पैटर्न पहले हमें समझना जरूरी है, इसका सिलेबस क्या है। तो अगर आप सिलेबस वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे चैनल के थ्रू जाके देख सकते हैं, तो वहाँ से जाके देख लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक बार पैटर्न देख लेते हैं कि एग्जाम का पैटर्न क्या होता है। उसके बाद हम लोग बुक्स वगैरह देख लेंगे कि कौन-कौन सा बुक आप पढ़ लेंगे तो आपका एग्जाम इजीली क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं, यहाँ पे देखिए दो पेपर होता है। पेपर वन, जो पहला पेपर होता है पेपर वन, वो होता है मैथमेटिक्स का, जिसमें आपको 120 क्वेश्चन पूछा जाता है और 300 मार्क्स का, ठीक है, यानी कि पर क्वेश्चन ढाई मार्क्स का होता है। उसके बाद होता है लंच, और लंच के बाद जो सेकंड पेपर होता है जिसका नाम होता है जीएटी, यानी कि जनरल एबिलिटी टेस्ट। तो मैथमेटिक्स में आपका मोस्टली देखिए एलेवेंथ, जो एलेवेंथ का आप मैथ पढ़े होंगे और ट्वेल्थ, इन दोनों क्लास का अगर आप मैथ पढ़े हुए हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आप अगर प्रैक्टिस अच्छे से कर लेंगे तो मैथ का सेक्शन आपका इजीली क्लियर हो जाएगा। और अब बात करते हैं जीएटी। तो जीएटी में बहुत सारे इसमें आपको सब्जेक्ट मिलेंगे। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे इंग्लिश। अगर आपको इंग्लिश पे फोकस करना पड़ेगा और यहाँ पे साइंस हो गया तो साइंस पे फोकस करना पड़ेगा। फिर यहाँ पे आपको एसएससी दिख जाएगा, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, ये सब। फिर आपको करंट अफेयर्स भी रेगुलर बेसिस पे देखना है और स्टैटिक जीके। तो ये सारे क्या है, एग्जाम पैटर्न है, यानी कि इन सारे सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो चलिए अब सब्जेक्ट वाइज बुक लिस्ट देख लेते हैं कौन कौन सा आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक रहेगा। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैथमेटिक्स का हम लोग बात करते हैं, क्योंकि पेपर वन ही हमारा मैथमेटिक्स का होता है। तो अगर आपको मैथमेटिक्स का सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, आप इलेवेंथ ट्वेल्थ का तैयारी कर रहे हैं ढंग से, तो थोड़ा अच्छे से उसको कर लीजिए कि आपका कॉन्सेप्ट में कहीं दिक्कत ना हो। उसके बाद आप स्टार्ट कीजिए प्रैक्टिस, और वो भी इस बुक से, NDA NA mathematics chapter wise previous year 3000 plus objective question in English, ठीक है। तो ये Arihant पब्लिकेशन का बुक है, सारे बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके आप वहाँ से डायरेक्टली खरीद सकते हैं। उसके बाद सेकंड है यहाँ पे अर्पित चौधरी सर का नाम सुने होंगे, जो काफ़ी फेमस है NDA कैटेगरी में, जो मैथ पढ़ाते हैं। तो उनका एक बुक है जिसका नाम है complete guide to NDA mathematics. ये अर्पित चौधरी के द्वारा लिखा गया है, तो वो ये बुक आप रेफ़र कर सकते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिन्होंने इस बुक के थ्रू एग्ज़ाम क्लियर भी किया है और NDA में वो रिकमेंड भी हुए हैं। तो ये बुक आप ले सकते हैं, दोनों बुक। और ये दोनों बुक प्रैक्टिस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए ज़्यादातर जो NDA का एग्ज़ाम हो चाहे सीडीएस का, इनमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ज़्यादा फोकस किया जाता है, क्योंकि उससे आपको आइडिया मिलता है कि किस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है। और बहुत बार तो डायरेक्टली आपको क्वेश्चन पिछले साल या उसके पिछले साल का मिल जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों बुक आप मैथमेटिक्स के लिए प्रेफर कर सकते हैं। और एक और भी है, अगर आपको नोट्स चाहिए, ठीक है, नोट्स चाहिए तो नोट्स के लिए आप अर्पित चौधरी का ही एक सुपर थर्टी बुक है, ठीक है, सुपर थर्टी, सुपर थर्टी बुक है, उसका भी लिंक हम लगा देंगे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वो ले सकते हैं। वो Handwritten नोट्स है, अर्पित चौधरी द्वारा लिखा गया, अर्पित चौधरी सर उन, उसे खुद लिखे हुए हैं अपने गाइडशिप में, ठीक है। तो आप वहाँ से नोट्स ले सकते हैं, रिवीजन के तौर पे उसको हमेशा पास में रखिए, फार्मूला वगैरह कॉन्सेप्ट वगैरह आपका इजीली क्लियर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं आगे जनरल एबिलिटी टेस्ट सेकेंड जो पेपर होता है उसके तरफ। तो पहला सब्जेक्ट हम लोग इंग्लिश देखेंगे कि इंग्लिश के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक क्या है। तो सबसे पहले आपको कंसेप्ट और प्रैक्टिस दोनों करना है, तो उसके लिए आपको ये बुक लेना बहुत ज़रूरी है, जो कि एस पी बख्शी का है। इसका वोकेब्स वगैरह का हम प्रैक्टिस कराते हैं, यहाँ पे डेली अपलोड भी करते हैं चैनल पे, तो आप प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख भी सकते हैं। तो ये जो है एस पी बख्शी का ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश बुक, इसमें आपको कॉन्सेप्ट के साथ साथ प्रैक्टिस भी मिल जाएगा, ठीक है। कॉन्सेप्ट के साथ साथ आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं इस बुक के थ्रू। अब आते हैं वोकेब सेक्शन पे, तो आपको पता ही है कि वोकेब कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब बात हो NDA एग्जाम का या फिर सीडीएस एग्जाम का। तो वोकेब्स के लिए अभी तक के डेट में सबसे अच्छा बुक है Word Power Made Easy. इसमें बहुत तरीके से आपको चीज़ें बताई गई है कि आप कैसे वर्ड को ब्रेक करके उसके पार्ट पार्ट को कैसे ब्रेक करके इजीली याद कर सकते हैं। तो ये बुक थोड़ा सा देखने में तो अच्छा नहीं है, जब आप इसे खरीदेंगे पहली बार हाथ में लेंगे तो थोड़ा अजीब फील होगा, लेकिन जब आप उसको पढ़ना शुरू करेंगे, एक बार दो बार जब पढ़ेंगे तो आपका इंटरेस्ट आ जाएगा और आप इजीली वोकेब सेक्शन क्लियर कर सकते हैं बस इसी बुक से। बहुत सारे टीचर हैं इंग्लिश के जो आपको यही बुक प्रेफर करेंगे वोकेब्स के लिए। तो अब आगे बढ़ते हैं साइंस सेक्शन के लिए। साइंस में आपको ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हैं तो आपका मोस्टली साइंस का कॉन्सेप्ट क्लियर ही होगा। फिर भी अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं चीज़ें तो आप N C E R T class ninth और क्लास टेंथ दोनों का आप एन सी ई आर टी एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, आप इसको डिटेल में थोड़ा सा देख लीजिएगा, बस आपका साइंस का काम बन जाएगा। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो आप आसानी से सेक्शन कर लेंगे। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं ज्योग्राफी के तरफ। ज्योग्राफी की अगर हम बात करें तो ज्योग्राफी में देखिए, ज्योग्राफी में अगर आपको बेसिक करना है कंसेप्ट के साथ साथ तो कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा क्लास एलेवेंथ के बुक से। क्लास एलेवेंथ में दो पार्ट है बुक का, ठीक है। एक तो है पहला वाला इंडिया फिजिकल इन्वायरमेंट, ठीक है, इंडिया फिजिकल इन्वायरमेंट, और दूसरा पार्ट है फंडामेंटल ऑफ फिजिकल ज्योग्राफी। तो ये दोनों बुक अगर आप कर लेते हैं तो आपका ज्योग्राफी का कंसेप्ट आसानी से क्लियर हो जाएगा। फिर भी अगर आप कोई रेफरेंस बुक लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये बुक लेना चाहिए। ये क्या है, कौन सा बुक, तो certificate physical and human geography GC Leong, ठीक है। जीसी लियोंग का ये बुक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है। यूपीएससी के जो भी कैंडिडेट हैं, एस्पायरेंट्स हैं, वो भी इस बुक के थ्रू प्रिपरेशन करते हैं। तो आप ये बुक प्रेफर कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके आप इसे खरीद के इससे तैयारी कर सकते हैं। लेकिन हम आपको प्रेफर करेंगे कि आप एनसीईआरटी लीजिए, एनसीईआरटी पढ़िए, एनसीईआरटी से चीज़ें आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा। एनसीईआरटी का बुक आप आसानी से डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। ये सब हम अलग एक सेपरेट वीडियो बना देंगे कि एनसीईआरटी का कोई भी बुक का PDF आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हिस्ट्री में। तो हिस्ट्री में देखिए मोस्टली तीन तीन सेक्शन होता है। पहला एंशिएंट, दूसरा मेडिवेबल और तीसरा होता है मॉडर्न। तो अगर हम बात करें NDA एग्जाम का, तो अगर आप सिर्फ मॉडर्न हिस्ट्री पे फोकस करेंगे तो हिस्ट्री का सेक्शन आसानी से क्लियर कर सकते हैं। और उसके लिए अगर बुक की बात करें तो Modern India जो ब्रीफ हिस्ट्री है Spectrum का, राजीव अहिर द्वारा लिखा गया, ये 2022 एडिशन, ये बुक आप ले सकते हैं। इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, यूपीएससी एस्पायरेंट भी इस बुक को प्रेफर करते हैं। आगे चलते हैं पॉलिटी के लिए। तो पॉलिटी के लिए सबसे इम्पोर्टेंट बुक एम लक्ष्मी लक्ष्मीकांत, जो बहुत फेमस बुक है, इसे आप प्रेफर कर सकते हैं। इसे दो तीन बार पढ़िए, इंटरेस्टिंग लगेगा आपको, पॉलिटी पूरा क्लियर हो जाएगा। तो थोड़ा सा आपको सेल्फ स्टडी करना है पॉलिटी में और ये इससे आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो आप पॉलिटी के लिए ये बुक ले सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में आपको कोई भी बुक का ज़रूरत नहीं है, बस जो भी करंट अफेयर्स आता है इकोनॉमिक्स का वो आप ले सकते हैं। करंट अफेयर्स आप मतलब पढ़िए, डेली इकोनॉमिक्स का करंट अफेयर्स देखिए, इकोनॉमिक्स सेक्शन वाला, आपको आपका जो भी इकोनॉमिक्स का पार्ट है वो सेक्शन क्लियर हो जाएगा। फिर हम लोग आते हैं करंट अफेयर्स एक रेगुलर बेसिस पे देखा कीजिए, ठीक है। रेगुलर बेसिस पे करंट अफेयर्स देखा कीजिए। इससे क्या होगा कि करंट अफेयर्स का भी बहुत सारा क्वेश्चन आता है। तो करंट अफेयर्स के लिए हम आपको एक चैनल सजेस्ट कर सकते हैं, आप हमारे चैनल पे भी जा सकते हैं, यहाँ पे आपको मंथली करंट अफेयर्स मिल जाता है। उसके बाद से आप वन लीनियर भी देख सकते हैं, वन लीनियर करंट अफेयर्स, इसका लिंक आपको मिल जाएगा, चैनल सेक्शन में जाइएगा तो, तो वन लीनियर आप शॉर्ट्स के टाइप में देख सकते हैं, इंटरेस्टिंग लगेगा आपको, शॉर्ट्स फॉर्म में आपको वन लीनियर करंट अफेयर्स मिल जाएगा। नहीं तो आप डिजायर टू लर्न, एक बहुत फेमस है ये डिजायर टू लर्न, बहुत सारे टॉपर भी इसको रेफरेंस करते हैं। तो डिजायर टू लर्न आप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से करंट अफेयर्स आप तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा बहुत स्टैटिक जी के अगर आपको तैयारी करना है तो लूसेंट का बुक ले लीजिएगा। लूसेंट जो येलो कलर का आता है, लूसेंट का बुक, ये बहुत ही सारे एग्जाम में हेल्पफुल होता है, तो आप ये ले लीजिएगा, यहाँ से आपका स्टैटिक जी के आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो ये सारे कुछ बुक्स लिस्ट थे। अब देखिए एक और चीज़ हम आपको बता दे रहे हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है मॉक, ठीक है। तो साथ में आप मॉक भी ले, मॉक टेस्ट देते रहिएगा। मॉक टेस्ट के लिए आप अर्पित चौधरी, अर्पित चौधरी का जो मॉक टेस्ट होता है उसे आप ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से आप आसानी से कर सकते हैं। वो एकदम अच्छा कॉन्सेप्ट बता वाला क्वेश्चन पूछते हैं, ताकि आप जो एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन होता है वो मोस्टली रखते हैं, उससे आपका अच्छे से तैयारी हो जाएगा। तो मॉक टेस्ट दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, आपका NDA एग्जाम आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो I hope आपको सारे चीज़ क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching, जय हिंद।